पर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अप्टे चानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेबरिट वीडियो की तरह हम अपना नजरिया इतदाल के साथ बेयान कर सकते हैं किसी को गन पॉइंट पे हम चेंज नहीं कर सकते लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आप अपने बारे में ये फैसला करो कि हम सुनी हैं या शीया हैं शीया में भी जो समझदार किसम के थोड़े से हैं ना वो भी इस चीज़ को नहीं मानते ये मातम शादम और ये वो भी नहीं मानते अरान में नहीं होता ये इस तरह के रोट पे जलसे नहीं होते अरान में इस तरह के मातम के हजरत जाफर तयार रजी लाह तालानू एहल बैत में थे या नहीं थे यकीनन थे जब शहीद हुए है तो आपकी चार बीवियां बैकवक बेवा हुई है एहले बैसे महबत में ये भी है बेवा हुई है चार उनके चीखने की रोने की आवाज आई नभी सल्लाव लिए उसल्म ने इतनी सखत वईद फरमाई पहले फरमाया का आराम से जब बाज नहीं है तो फरमाया इनके मूँपे क्या फेको खाक फेको जाके हाला के वो जाफर तैयार क्या थे नभी के सगे चचा के बेटे एहल बैत में से थे बड़े फजाईल हैं उनके और जवान शहीद हुएं तो हम अपने मसलक को तो डिफाइन करेंगे ना भई हम एहल सुन्नत सवाल पैदा होता है इसलाम में तो फरका वारियत नहीं है तो यह एहल सुन्नत और शिया का क्या फरका गया बात यह है कि हमारा यह मसलक है हम कुरान और सुन्नत की वो तश्री मौतबर मानते हैं जिस पे सहाबा चले और शिया हजरात सहाबा को फॉलो नहीं करते हैं यह बड़ा इखतलाफ है हमारा और उनका हम हदरत अली से भी महबबत एमान का जुस समझते हैं सब की बात नहीं कर रहा बहुत से शिया मानते भी हैं याद रखो सब को एक लाटी से हाँ का मत करो तो बागी मैं कभी कबार फेस्बुक पे ना मेरे पेज़ पे लोग शिया के जो जाकरी ने उनकी स्पीचिस शेयर करते हैं पता नहीं क्या उनकी तखरीरे होती हैं अजीब से स्टाइल होते हैं तो मैं जो शिया हजरात में जो समझदार लोग हैं उनसे कहता हूं देखो कि आपको अपने मजभी रहनुमाओं में कोई समझदार आदमी मिले तो उसको फालो करो ये क्या किन लोगों की तखरीरें आप सुन रहे हो फेस्बुक पे जो शेरिंग हो रही है जजबास से हटके कभी उनकी स्पीचिस में गोर किया करो ये क्या बातें कर रहे हैं ये तो फुजूल ना रिवायतों का कोई सर ना कोई पैर ऐसे मनघरत किस्से ये तो बैड़ के बनाते चले जाओ भेकते चले जाओ वो हमारे उस्तास थे ना एक अगर वो जिन्दा है तो उनको उमर में बरकत दे अगर दुनिया से जा चुके हैं अगर उनकी मख़र दे तो पता नहीं कहां चले गए वो तो उनमें एक खुबी ये थी कि वो तारीफें अपनी बहुत करते थे अच्छे उस्तास से टीचर भी अच्छे थे लेकिन उनमें एक बात थी कि तारीफें बहुत करते थे और अपनी तखरीर कर रहे हैं तो एक तालीफिल्म को हमने देखा, डेस्क के नीचे यू-yू कर रहा है। उसको देखा देखी, दूसरों ने भी ऐसा शुरू कर दिया। मैंने का ये क्या हो रहा है। उन्हेंने का ये छोड़ रहे हैं, हम लपेट रहे हैं। जैसे वो पतंग का माँआचा लेपेडा जाता है न, पतंग का माँआ ऐसे लेपैटते है न, कहीं ये लम्बी-लम्बी क्या कर रहे हैं। उस्ताद महतरम छोड़ रहे हैं। चोड़ रहे हैं। हो सकता है इनमें कोई समझदार भी होते हो जो हम तक नहीं पहुंचते लेकिन जो आजकल जो स्पीचिस जाकिरीन की आ रही है उनको देख के मुझे यही ख्याल आता है कि यार यह छोड़ रहा है और आपने क्या करना है लपेटना है तो वो जो सामने बैठे हुए है पदनी क एड़ी मेड़ी बात कर देना फॉरन फेसबुक यूट्यूब पे अजीव जीव कमेंट्स आते हैं और अच्छी बात है अगर हम गलत बात करें तो कमेंट्स आने चाहिए ताकि हमें भी तो कोई सीधा करने वाला हो लेकिन यह पूरी तकरीर गलत हो रही है मगर उसको कोई कोई उनको तंबी करने वाला नहीं होता तो इसलिए हमारा जो दीन है याद रखो इसलाम में इतनी अट्रेक्शन है कि इसलाम को दुनिया में पहलाने के लिए तबलीख की भी जरूरत नहीं है मोसली जो गेर मुसलिम मुसल्मान होते हैं बगेर तबलीख के होते हैं अल्ला अरे ये मरसिय देखे क्या वो इस्लाम की तरफ माइल होगा माइल होगा वो बहुंगे इनको क्या हो गया ये कैसा मज़ब है क्या हदरत हुसेन की ये तालीमात थी कितने बुझरगान दीन ऐसे हैं उनकी जिन्दगियां देखके लोग इसलाम कबूल किया उन्होंने, नमाजें देखके, उनके लाइफ स्टाइल देखके, मुसल्मानों का कल्चर देखके, लेकिन मुहर्म में और रभी लओल में ये जो कल्चर हम जो दिखाते हैं, इसे देखके अल्ला की गसम कोई गहर मुसलिम मुसल्मान नहीं होगा, व ये वार चली है ना, तो हमारे एक उस्ताज से, मैंने उनसे पूछा कि उनकी बड़ी मालूमात थी, मैंने गए ये जो 35,000 अमरीकी फौजी मुसल्मान हुएं साओधी अरब में, ये किसकी तबलीग से, उन्होंने का किसी की भी नहीं, इनको इसलाम को अब पढ़ने का मौक और चूरी और चाकू और देगें हलीम की, ये इसलाम नहीं है मेरे बाई, ये इसलाम नहीं है, तो इसलिए फिर भी मैं कहता हूँ, जो कर रहा है उनका मसलक है, उनको करने दो, महबस से अगर किसी को समझा सकते हो, तो समझा दो, खुद अल्ला का वास्ता, इन चीज़ों म ना पड़ो, हमारे मजब में कोई महीना मनहुस नहीं है, अगर हम कहते हैं, अहल बैत पर जल्म हुआ इस महीने में, तो एहल बैत की तारीख उटाके देखोगे, तो किसी एहल बैत पर सफर में जल्म हुआ किसी पर, रबी उस्तानी में हुआ, पूरे साल किसी ने किसी पर अदल होता रहे, कोई एक तारीख भी इसलामी तारीख में ऐसी नहीं है, जो बची भी हो, तो कब तक मनाते रहोगे, किस किस का दिन मना, हदरत हसन को जो जहर दिया गया, क्या ये जल्म नहीं था, तो वो दिन भी फिर नहुसत का मनाना चाहिए, और अंबिया को शहीद किय गया है, बहुत सारे दिनों में, पेखंबरों को शहीद किया गया है, ऐसा, अब मैं कहीं से आ रहा था गाड़ी, तो देखा कि वो लब्बै कि या रसूल ला के नाम पे चंद लोग, सारे ऐसे नहीं होते, किसी भी गौम को मैं सब, हर जगा कुछ अच्छे लोग होते हैं, तो उन्होंने जनाब रास्ता रोक लिया और लब्बै कि या रसूल ला केके नाचने लगे, वो जो गाड़ियां गाड़ियों में फसी हैं बुरे तरीके से, इसक्दर कोफट हुई है, ट्रैफिक बगएर इतला कि जब ऐसा कोई होता है, तो ट्रैफिक क्या हो गया, फस ग बोरा आके देख ले, वो बोले हमारे हाँ तो ट्रैफिक जैम भी होता है, तो हम लाइन से नहीं हटते हैं, और तुम्हारे हाँ नभी के नाम पर जब चाहो रोड ब्लॉक करके खड़े हो जाओ, तो इसलाम तो मेरे भाई मेनेजमेंट सिखाता है। बोराएजनी की फेवरेट विडियो कीजिए अ het झाल झाल